हेलो दोस्तों swagat hai aap logon ka phir se hamare channel sadguru help education mein. Aaj hum log padhenge कक्षा 12 के कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जी के साहित्यिक परिचय के bare mein. To chaliye video को देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। कन्हैयालाल मिश्र जी ने हिंदी में लघु कथा, संस्मरण, रेखाचित्र और रिपोर्ताज की अनेक विधाओं का इन्होंने प्रवर्तन और पोषण किया है और यह एक आदर्शवादी पत्रकार रहे हैं। अतः इन्होंने पत्रकारिता को भौतिक स्वार्थों की सिद्धि का साधन न बनाकर उच्च मानवीय मूल्यों की खोज और स्थापना में ही लगाया है। प्रभाकर जी की भाषा सामान्यतया तत्सम शब्द प्रधान, शुद्ध और साहित्यिक खड़ी बोली है। इन्होंने उर्दू, अंग्रेजी आदिवासियों के साथ देशज शब्द एवं मुहावरों का भी प्रयोग किया है। इन्होंने लेखक के अतिरिक्त व्यक्तित्व, स्नेह और संपर्क से भी हिंदी के अनेक नए लेखकों को प्रेरित और प्रोत्साहित किया है। इनमें सरलता, मार्मिकता, चुटीलापन, व्यंग और भाव को व्यक्त करने की क्षमता इनकी भाषा के प्रमुख विशेषताएं हैं। अब चलते हैं इनकी रचना के बारे में देखते हैं, जिसमें पहला है आकाश के तारे, धरती के फूल, भूले बिसरे चेहरे, दीप जले शंख बजे, महके आंगन चहके द्वार, माटी हो गई सोना, बाजे पायलिया के घुघरू आदि। आज के लिए बस इतना ही। मिलते एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।